नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। और अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं UPTET दो हज़ार इक्कीस के फाइनल आंसर की और रिजल्ट के बारे में। आपको इस वीडियो में बताएंगे कि UPTET की फाइनल आंसर की वेबसाइट पर कब जारी की जाएगी और रिजल्ट कब अपलोड किया जाएगा, दोनों ही जानकारी आपको देंगे। इसके साथ ही वीडियो में क्वालिफाइंग स्कोर के बारे में भी बात करेंगे। इसके अलावा हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि कॉमन नंबर किसे मिलेंगे। ऐसे में आप इस वीडियो को अंत तक ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश रहेगी कि वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, साथ ही चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। अब वीडियो में आगे बढ़ेंगे और आपको एक एक करके सारी जानकारियां देंगे। सबसे पहले हम फाइनल आंसर की और रिजल्ट के बारे में बात कर लेते हैं। जैसा कि बाईस दिसंबर को ये शेड्यूल जारी किया गया था और शेड्यूल में परीक्षा से लेकर यहाँ पर रिजल्ट तक की पूरी जानकारी दी गई थी। आप यहाँ पर अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। सबसे पहले यहाँ पर संशोधित आंसर की की बात की गई है और उसके बाद रिजल्ट की बात की गई है। आपत्ति पर विषय विशेषज्ञ की समिति द्वारा दी गई रिपोर्ट के अनुसार उत्तर माला को अद्यतन करके उसे वेबसाइट पर डालने की तिथि जो है तेईस फरवरी दो हज़ार बाईस बताई गई है। इसके अलावा अगर हम रिजल्ट की बात कर ले तो यहाँ पर आप देख सकते हैं विषय विशेषज्ञ की रिपोर्ट को सम्मिलित करते हुए संशोधित उत्तर माला के अनुसार मूल्यांकन करा के परीक्षा फल घोषित करने की तिथि पच्चीस फरवरी बताई गई है। इस प्रकार से आप यहां पर रिजल्ट और फाइनल आंसर की की डेट देख पा रहे हैं। अगर हम अब कॉमन नंबर की बात करें कि कॉमन नंबर किन्हें मिलेंगे, तो हमने पहले वीडियो बना दिया था और उसमें सारे सवाल बता दिए थे कि किस किस सवाल पर आप आपत्ति दर्ज करा सकते हैं और आपने आपत्ति दर्ज करवा ली होगी। अब जैसे ही यहाँ पर हमारे सामने फाइनल आंसर की आएगी, हो सकता है कि उसमें सारे के सारे जो भी सवाल हमने आपत्ति उठाई है उनके जवाब सही नहीं किए जाए, क्योंकि पिछली बार भी हुआ था, कई सवालों पर आपत्तियां दर्ज कराई गई थी लेकिन दो से तीन सवाल ही सही किए गए थे। उसके बाद कोर्ट तक मामला पहुंचा था और कोर्ट ने भी एक दो सवाल सही करने की बात की थी और उसके बाद यहां पर हमें देखने को मिला था फाइनल रिजल्ट। लेकिन इस बार ज़्यादा उम्मीद नहीं की जा सकती है, इस बार भी ठीक उसी प्रकार से होने वाला है। पाँच से सात सवालों पर आपत्तियां दर्ज कराई गई है, एक से दो सवाल ज़्यादा से ज़्यादा सही मान सकते हैं, लेकिन माना जाए तो पाँच से सात सवाल बिल्कुल गलत है, उनके जवाब गलत है। ऐसे में बोर्ड को मानना चाहिए तो आपको कम से कम चार अंक कॉमन नंबर के तौर पर मिल सकते हैं। अब कॉमन नंबर भी किन्हें मिलेंगे आपको बता दें, उन्हीं को मिलेंगे जिन्होंने, जैसे मान लेते हैं कि एक सवाल में दो जवाब सही है तो दोनों में से आपने किसी एक पर टिक किया है तो आपको नंबर मिलेंगे। आपने अटेम्प्ट ही नहीं किया या फिर हो सकता है कि आपने किसी और अन्य ऑप्शन पर यहाँ पर टिक कर दिया तो आपको नंबर नहीं मिलेंगे। क्वालिफाइंग स्कोर की बात करें तो साठ फीसदी रहने वाला है जनरल के लिए, और इसके अलावा आप ओ बी सी से, एस सी से, एस टी से, आप पी एच है तो आपको यहाँ पर बिल्कुल मिलेंगे बरासी नंबर पर, यानी पचपन फीसदी पर आपको सिलेक्शन देखने को मिलेगा, आपको क्वालिफिकेशन देखने को मिलेगा। इस प्रकार से पूरी बात कर ली है। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो अभी लाइक करिएगा और साथ ही ऐसे वीडियोस देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बने रहिए आप Education India के साथ। धन्यवाद।